का आलो गाइस वेलकम टो इस्टाजचंबी आज हम आप लोगों के लिए लेकर आगये है बटा अट्रीम बैच का डे नंबर 300 ऐसे भी चले जाएंगे बहुत ही जल्म तो बिटा आज का जो हमारा टॉपिक है वो हमारा फ्लूइड मेंगानिक्स अंटरा जैसे का आप सबको पता है बिटा है ना तो फ्लूइड मेंगानिक्स है मेरी साब सही पूरा ने लिखका क्यों कि में बिटा मिर्कों इसकी स्पलिंग में कन्फूजन है वीटा मेरेको यण एसके सेहावाी नहीं आती है और मैं पर श्रय स्वाधर हूं फ़े लिन करता बोग्र पिक्लों करते हैं के बाती हे को अगर 62 वाल ले ग्यें तरे एक फ्लोट करता है क्या करता है? मैं गा ठीक है बही कि ये कोई object मैं ने dip कर दिया जो dip object है घर अब्जेक्ट है बहुता है न बहुता? ये क्या करेगा? ये कुछ fluid को displace करेगा ये क्या करेगा कुछ fluid को displace करेगा है ना बटा कितना fluid displace करेगा ये ये जो fluid displace करेगा बटा वो होगा बटा volume of volume of object के वरागा ठीक है बटा जितना हमारा volume of object है बटा उतना ही हमारा क्या होगा volume of fluid displaced ठीक है बटा volume of fluid displaced समझ में आ रहे हैं ना बेटा कि जितना हमारा क्या होगा बेटा जितना हमारा dipped object है बेटा अब ओपे सी बात है इस object को dip करूँगा है ना बेटा तो ये कुछ fluid displaced करेगा कितना fluid displaced करेगा बेटा जितना volume of object है उतना हमारा volume of fluid displaced आएगा बेटा यह हमारे आर्केविडियों करने सबसे पहले कहां नगा सर इसके बाद कहां कहते हैं इसके बाद इन्हों ने बहुत ही प्यारी बात बोली कि अगर मैं कोई भी ऑग्जेट को फ्लुइड के अंदर डालता हो उस पर एक अपवर्ड फोर्स लगता है आप सब लोगों ने भी एक्सपिरियंस किया होगा कभी बातरूम में नहाते आहा ठीके बेटे गुनमुन आते हुए आहा ठीके बेटे बाल्टी के साथ खेलते हुए आहा मग्ये को उल्टा करके मारा ह जब हम मग्ये को उल्टा करके मारते है तो देखा है ना उपर की तरफ एक पुश आता है है ना बेटा उसको हम बोलते हैं बाइंसी क्या बोलते हैं बेटा बाइंसी ठीके बेटा और उसको हम प्यार से क्या बोलते हैं बेटा अप्थरस्ट भी बोलते है उसको हम प्यार से मघ सर उना इस एक पकिन कोई सिवारा साफ के जानकारी दीजिए मैं सब्सक्रॉलõr सथा करें हनजी सर फोर्स होता है मैंने कर सके बराबर होता यहाणे को वहाद हिसकी इसका खुद का मास होगा तो कि तरफ क्या लग रहा होगा है और उपर की तरफ अफ्थरस्ट किसके बराबर होता है एम डैश जी के बराबर अब कई बच्चे सच रहोंगे यह एम डैश क्या है? हैना बहए ऐम तो मुझे पता इस आबजएक का मास है लेकिन यह यह आपढ़ा है अच्छा इस प्लूइड की डेंसिश्टी लेट से रहो है समझते है बिटा अब इस म डैश को समझते हैं टिक है मैंने कहा पाई माल ले म यह तरह कंटेनर है यहां से ऐसे चेद बनावा इसमें तो तुम्हारे दरीया बहे गया था यहां पर भी बहे गया था यहां जैसे तुम इसके अंदर को डालोगी यह भी बहे आएगा विटा तो हम नहीं क्या कर दिया यहां पर कटोरी लगा दी उसको फरीटर लगा थी है घ्लाचिए मैं अब मैं ऑबटेड यहां पर इसके में दुम तैक काटोरी दुम आ खरण में तरह कुछ लिकॉड डिश्वी e.p इस कटोरी में कुछ पानी आजाएगा जब मैं इस बंदी को जब मैं इस ऑब्जेक को इसमें डुबाऊंगा जिसका वॉलिुमी है तो एवियस ही बात है कुछ पानी हाँ पर गिरो इहाँ जाएगा इस पानी का जो मास होगा वह होगा म-च इस पानी का जो मास है वो क्या है M' और M' जी यानि कि इस पानी का जो वेट है M' जी इतना ही क्या करता है कोई भी fluid हमारे पर बाइंसी या फिर अपरस्ट लगाता है इसको find कर लेते हैं कोई दिक्कत परिशानी नहीं अब ही हमको बता है कि जितना इसका volume होगा उतना ही इसका भी volume होगा volume दोनों के सेम होगा अभी बतायाता है आर्किमटीज इंकल ने कि जो dip करते हैं अगर हमको ऑब्जेक्ट तो fluid displaced करता है कितना fluid displaced करता है जितना object का volume है न उतना ही fluid बाहर निकालके फेग देता है ठीक है मेटा अच्छा तो अब ध्यान से समझेगा म' को calculate करते है अगर मुझे F upthrust बताना है ठीक है न F upthrust बताना है तो F upthrust किसके बराबर है बिटा M'G के बराबर है कोई भी दिक्टित परिशानी वाली बात नहीं है है ना अब ध्यान से समझे बिटा मास को क्या लिख सकता हूं, density into volume, into में जी, है ना बटा, density किसकी, object की या, पानी की, पानी कहा रहा हूं, ओ ये, fluid की, fluid की भईया, क्योंकि मुझे तो इसका मास निकालना है, है ना, और इसका मास निकालूँगा, तो volume भी सी किलूँगा, और ये तो fluid है, है ना सर, बहुत है बटा, volume हमारा object की, है ना बटा, क्योंकि object की volume और इसकी volume बराबर होगी, है ना, तो simple सी बात है बटा, कि हमारा जो upthrust आया, upthrust आया बटा, वो कितना है रो, into में V, into में G, है ना बटा, और माल लेते हैं, अगर इसका area of cross section, A है, है ना बटा, और इसकी जो length है, height, ये कि जी, जी हा, यापता क्या आगया, सर, upthrust आगया, ठीक है सर, height अगया, इस object की h है, area of cross section A है, है ना बटा, तो upthrust कितना आजाएगा, rho h into g, जी हा बटा, है ना, अच्छा, सर, एक तरीका तो ये हो गया, इसको calculate करनेगा, रहा ठीक है बाई, कि तो ये एक और तरीका बता द एक माल ले मेरा पास जो object है, इसकी height कितनी है? h माल ले, अगया, ठीक है ये हमारा fluid भेरा हुआ है, है ना बटा, ये मेरा fluid भेरा हुआ है, ऐसे ही ठीक है, नीचे सिस पर pressure लगारा है P2, उपर सिस पर pressure लगारा है P1, area of cross section A है, है na height इसकी h है, ठीक है बटा, कौ़ भी दिक् अच्छा मैंने कहा कि सर एक बात बताईए जो अप्थरस्ट है वो फ्लूइड का फोर्स है या फिर अब्जेक्ट का फोर्स है फ्लूइड का फोर्स है अब्जेक्ट का फोर्स है तो भईया अप्थरस्ट तो फ्लूइड का फोर्स है है ना पीटा, माइनस उपर वाला फोर्स, है ना पीटा, क्योंकि मुझे अफ़रस निकाल ले, है ना तुम्हें क्या करूंगा, नीचे वाला फोर्स, माइनस उपर वाला फोर्स, नीचे वाला फोर्स कितना हो पीटा, पीटू इंटू ए, उपर वाला फोर्स कितना हो पीटा जी याँ बेटा अब तेह ऑच्छे सोचिंगे है कि यहाँ पर टो Mजी भी लग रहा होगा वह क्यों consider नहीं किया Mg तो object का force है Mg तो object का force है लिकिन मैं क्या देख रहा हूँ मैं देख रहा हूँ fluid के forces सिर्फ वहाँ पर हमने mg consider नहीं किया सिर्फ और सिर्फ अब भायाँ अब भईया अब्धरस्त कितना आ जाएगा अब्धरस्त कितना आ जाएगा अब्धरस्το मुन्यू रहीया इस point चे ढुपकी लगा इस point पर पहुछना है मैं खास सार इस point पर प्रेशर P1 था प्लस मैं h height नीचे गया h into rho into g is equal to इस point पर पहुच गया इस point पर प्रेशर P2 तो मैं लिख सकता leo into g is equal to P2 minus P1 लिख सकता हूं गिटा लिख सकता हूं न size pressure P1 था डुबगी लगाई हाई हाई लीचे रो डेंसेटी में यानिकि प्रेशर बढ़ेगा पॉजिटिव रहेगा है ना बेटा तो रो इंटू ह इंटू जी है ना तो P2 माइनस P1 का होगया बेटा P2 माइनस P1 होगया है है एच से रो जी कोई भी दिक्कत परिशानी वाली बात नहीं है है ना अच्छा तो दिखो वेटा यह वाली बात एक्टम समय में आगए कि अप्थरस्ट यहां पर Archimedes Principle क्या था अप्थरस्ट कैसे लग रहा है अप्थरस्ट कोई भायंड वाली बात नहीं है है ना चलिए वेटा यहां तक की बात में समझ भाई सर कुछ कंडिशन्स बता दीजिए कुछ कंडिशन्स बताईजिए अप्थरस्ट की तो Characteristics है कुछ इसके बारे में चर्चा कर लीजिए मैंने कहा मैंने कहा कि सर यह जो अप्थरस्ट है ना ओब्वेस्य वात है हमारा क्या है फ्लूड का फ्लूड का फ्लूडaisse mm यह कौन लगा रहा ही फ्लूड लगा रहा है object पर है ना अच्छा मैंने का सर अप्थरस्ट कैसे कैसे लही कुछ सिटयुशन सीचीन ही तो मैंने बेरा अबजेक्त यहे हैं और यहां पर एक बोई भको मेरा न बहुत है एक अब्जेक्ट मेरा सिंख कर गया विल्कुल यहां है पर रखक ये और शर एक अबजेक्ट मेरा बड़ा अजीब सा था खाजला इस प्रखार लो डहा इस पर गटा तो अब भाई मुझे वह बताना है कै अब थरस्ट कहा खेंगा तो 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 बि फ्रस्ट इस वाली केस में लगेगा यहां पर पानी है ठीक है ठीक है इस वाली केस में लगेगा इस वाली केस में लगेगा इस वाली केस में नहीं लगेगा क्यों अब फ्रस्ट लाने के लिए एक चीज रिक्वाइड होती है कि बॉडी के नीचे भी फ्लूइड होना को बाडी के नीचे भी फ्लूइड होना चाहिए नीचे भी उपर को क्या गरेगा बेटा नीचे में तरफ यहां पर नहीं है तो इस इस case में आमार अब थरस नहीं लगेगा और इदन दोनों case में आमार अब थरस लगेगा तो भगया इसमें क्या लगेगा इसमें आप लोगों क्या लगेगा उपर की तरफ नॉर्मल रियक्शन क्योंकि surface से touch हो गया अज बरी तो इसमें लगेगा normal reaction तो इसमें लगेगा normal reaction लगा के solve करें जो जमीन से touch हो इसको आप लोग अब थरस से solve कर सकते हैं तो समझाया सर एकदम बढ़िया तरीक है समझाया कोई भी दिक्कत परशायन वह बात नहीं है है यह ना एकदम बढ़िया समझाया सर अच्छा मैने कहा मैं कहा कि भी आर्केमीडी जने थोड़ा-थोड़ा हमारे को floatation के बारे में भी बताया था थीक है बटा आर्केमीडी में का बताया था जितना ये इसकी भी फूरे लगरा होगा उतरutan पर आ परर इस पॉइंट wie लगरा होगा वो जाला नहां पर ऐसे दा यानि कि हमारा जो अपर फ्टरस्त कम अच्छ से मोती है और इक हो ढकला हो अगर यहां नहीं नगेडियाAh tenure exist T partnerships आप आप फरस लग रहा होता निचे रख्यों यहां पर भी अप्थरस तरह लग रहा होता लेगन कंडीशन इस जमीन से टच न हो ईन अप्थरस्ट हमारा पॉजीशन पर डिपेंड नहीं करता अगर हमारे अगर हमारे फ्लूइड की देंसिती यूनिफर्म है तो ठीक है बेटा न यूिनिफर्म देसिटीए कि हार ओसेटीए कि लूंदर हर एक फंदर हार फगใชफ के रहते हैं मैंने करते और ग। क्वाज का विश्ङकि की यॉपाइथ भाइप मैंने बोला में ओड़ीख के दो तरीकर साभजय के एक गारिए अब अबज़े Уब्जेक्ट रखंए यह न शर्ट यह कि दोनों का वॉल्यूम सेम है मैं ने कहा अगर आपका वॉल्यूम सेम है उनकी शेव चाहे फिर कुछ भी हो उन्हा पर जो अप्थरस्ट लगएगा वो क्या लगएगा same लगेगा अगर दो objects का volume same है है ना वेटा अगर दो objects का volume same है तो इन पर लगने वाला upthrust भी same होगा वेटा है ना upthrust of body 1 is equal to upthrust of body 2 है ना वेटा ये सिर्फ तभी हो सकता है if volume are equal ठीक होगा तभी होगा जब हमारी volumes कहोंगे बराबर ठीक होगा जब हमारी volumes कहोंगे बराबर ठीक है बात समझना यह बहुत ही आसान सी चीज है कोई दिक्कत परिशानी वाली बात नहीं है अब हम आयाते हैं फ्लोटेशन पे अब हम किस पर आते हैं फ्लोटेशन पर आयाते हैं तुम लोगों ने ऊचीज सर पढ़ी याद करो थो डना सा याद करो 9 अभी क्लास क्लास में हम लोगों एक चीज पढ़ी थी उसका आझ çıkar करके दिखाएंगे कि भाया होता क्या है ना होता क्या है ना कि आप लोगों ने पढ़ा होगा कि लेट से आप लोगों का क्या है या आपका एक कंटेनर है इसमें हमारा फ्लूइड भरा हुआ है फ्लूइड की देंसिटी कितनी है माल लेते हैं फ्लूइड की देंसिटी आप लोगों को दे रखी है फ्लूइड की देंसिटी आप लोगों को क्या दे रखी है विटा फ्लूइड के डेंसिटी आप लोगों देर रखे रो है ना और यहां पर एक ऑबजेक्ट है इसकी डेंसिटी आप लोगों देर रखे सिग्मा ठीके बटा तो अब तुम लोगों को एक चीज बोलता है कि अगर हमारा ओबजेक्ट की दिन सब्सक्राइब की कम है किस्टे फ्लूइड से तो तेरेगा वड़ाबर होती है तो बिल्कूल ऐसे करके float करता है वेटा ऐसे करके है ना, और ज्यादा होती है तो sink कर जाता है, यही पताता हमलोगों समस्ते हैं मैंने कहा माल लेते हैं यह हमार एक object है ठीक है वेटा, यह हमार एक object है, ठीक है कुछ इस परगार, ठीक है जी इसका कुछ पाइट बाहर और कुछ पाइट अंदर है कुछ पाइट बाहर और कुछ पाइट अंदर है इसका पूरा जो वॉल्यूम है इसका पूरा वॉल्यूम है वॉल्यूम अफ ऑब्जेक्ट ठीक है बिटा? और इसका जो ये सिर्फ हम किस के cases देख रहे हैं हम flotation के cases देख रहे हैं ठीक है बटा flotation के cases देख रहे है flotation के cases देख रहे है ठीक है बटा flotation के cases में क्या है flotation के cases में तयार रहा है यानि कि इस object पर नीचे की तरफ तो भाई इसका क्या लग रहा होगा लग रहा होगा ऊपर की तरफ किया लग रहा हो जबुटा ऊपर की तरफ लग रहा होगा अब जैद सी तरफ अब जब अब दो आपनागी तरफ जो होगा वह एंजी के बराबर होगा है ना बेटा फ्लोट करने के लिए तो यह कंडिशन चाहिए ना बेटा तैराने के लिए तो यह कंडिशन चाहिए कि mg mg must be equal to a thrust जिया अच्छा अप्थरस्ट की विल्यों अभी हमने लिखे थी density of fluid volume of object जो की इमर्ज हुई है है ना बेटा तो कि इतना ही लिक्विट इसने क्या करा होगा बाहर करा होगा तो V emerged ठीक है इंटू में G है ना अभी तो देखा था पीछे रो इंटू में V इंटू में G है ना यह क्या हो गया मॉन्स अफ्टा दिखे सुआ है हैं ना यहां से माल लिक्विट का पर अ अपर अप्धरस्ट को M जी लिखना चाहते हैं खिए तो आप लोग क्या बंदय है युथा विप्विटा जी सी जी की यह ना समार्देंगे है ना बेटा density into volume, कितना volume बाहर आया हो, जितना emerge होआ है volume, volume emerge कितना है, Vim बहुँआ कितना density into Vim is equal to M dash, तो M dash की तिखा भी कहला देंगे, density of liquid into density of liquid यह है, और इसकी density sigma है, into में Vim और इस पूरी body का mass कितना हो, पूरी body का mass का हो, पूरी body का volume into में body के density, body के density कितनी है, sigma है ना, और body का volume कितना है, V O, ठीक है, अब देखना है, अब देखना है, अब ध्यान से संब के V emerge upon में V object is equal to क्या है, sigma upon rho आ गया, कोई भी दिख्यत परिशानी वाली बात नहीं है, एकदम जबरदस्ते हैं के समझा रहा है हम लोगों को, कि भाई या जो V emerge upon में V O है बेटा, वो हमारा sigma upon rho आ रहा है, है ना बेटा, sigma upon rho क्या है बेटा, यह हमारा density of object है, यह हमारा density of fluid है बेटा, अब ध्यान से समझेगा, अब ध्यान से समझेगा, अब ध्यान फ्लोटेशन के इस फ्लोटेशन के यह समझेगा, अगर आपका जो volume immersed है, थिकला वो less than है, less than है किस से volume of object से, है ना बेटा, यानि कि देखरो यहाँ पर volume of immersed है, volume of object से कम है, तो तैर रहा है बेटा, तियर रहा है उपर यूपर तैर रहा है, है ना बटा कि जो हमारा immersed volume है immersed volume है है ना वो हमारा कम है total volume of object से है ना बटा तो condition क्या बनेगी देख लेते हैं हम लोग लिख सकते हैं इसको case 1 ठीक है बटा we immerged upon में the object less than less than कितना हो गया 1 हो गया कोई दिक्कत वाली बात निये we immerged upon में the volume of object less than यहाँ पर बन रहे जाएगा अब we immerged upon view कि यह क्या लगा सकते है sigma upon rho है ना बटा क्या देगा sigma upon rho less than 1 ठीक है बटा तो यहाँ पर क्या देगा sigma less than rho यही तो condition हम लोग ने पढ़ी थी कि density of object must be less than density of fluid तभी वो उपर क्या करेगा है ना बटा अच्छा अब हमने condition और पढ़ी थी कि अगर यह इस तरीके से completely immerged कर जाता है completely immerged किस condition पर करता है जब हमारा दोनों का volume सेम हो यानि कि sigma is equal to rho हो जाए तभी करता है है ना बटा देख लेते हैं इसको भी second वाला case जब हमारा volume immersed is equal to volume of object हो जाए है ना बटा तब की condition चेक कर रहा हूँ है जब हमारा क्या हो जाए बटा volume immersed हो है बटा वो हमारा volume of object के बराबर हो जाए है ना बटा क्योंकि यहाँ पर तो पूरा-पूरा इमर्ज हो चुका है यह लेकिन अभी भी float कर रहा है sink नहीं किया float अभी भी कर रहा है है ना बटा तब हमारा condition क्या बनेगी बटा तब हमारी condition क्या बनेगी तब कि हमारी condition क्या रहेगी बटा धांसे लोको V mark is equal to V ho तो अगर यह बटोलों बराबर होगा तो बना जाएगा यहाँ पर क्या बचेगा sigma is equal, rho is equal to sigma यानि कि यह हमारा क्या बन गया, यह हमारा क्या बन गया वोई-वाली condition बन गी ना, कि जब दोनों का बराबर होगा है ना बेटा, तो यह तैरेगा है ना बेटा, लेकिन पानी के सतह के नीचे, पानी के सतह के नीचे तैरेगा, ठीक है बेटा अच्छा, अब तीसरे case आता है, sinking का case अब भाई, ये case 1 है, case 2 है मैं ये cases किसके बढ़ा रहा हूँ, बढ़ा flotation के cases बढ़ा रहा हूँ किसके cases बढ़ा रहा हूँ, flotation के case में था float करेगा, लेकिन sink का case तो ही नहीं न भाई sink का case floating है फोड़ी है, है न बटा तो sink का case देख्ते है sink का case देख्ते है sink कैसे करएगा, कब sink करेगा, नहीं दे समझते मैंने कहा भाई एक बाद बताओ sink तब कर जाएगा sink तब कर जाएगा है ना, जब हमारा density of object density of object कहने के sigma ज़्यादा हो किस से तो अब्वेस सी बात है अगर में देंसिटी इसकी ज़्यादा है तो भाई यह एमजी डॉमिनेट करेगा एमजी वाला फॉर्स डॉमिनेट करेगा और अप्थरस्ट कम पढ़ दाएगा तो इसलिए वो क्या हो जाएगा अगर हमारी डेंसिटी ज़्यादा होगा फ्लॉइड से तो अब्वेस सी बात है कि जो नीचे की तरफ जो एमजी फोर्स लग रहा है वो आपको डॉमिनेट करेगा और क्या हो जाएगा जमीन पर आ जाएगा ठीके बिटा तो यह वाली बात समझ भए है आप लोगों को एकदम बढ़िया तरीके से यह हमारा अब कई बच्चों का सवाल मेरे पास आता है कि अगर मालो हमारा जो फ्लॉइड है उसकी डेंसिटी चेंज हो रही है तो हमारा क्या लगेगा तो हमारा क्या लगेगा समस्त समस्ते बागे समस्ते बागे क्या बात है आज हमार पास कागज भी भी है देख रहे हो तुम कित्ती करीब ही है ठीक है हमार पास खत्म होगे जागे फिर हमें सोचा छोड़ा save trees कर लेते हैं मतलब पेड़ बजाओ वो कर लेते हैं तो हम लोग ने हमें एंटनी करेंगे बीन बादी, कुक्कू, चनदन लगाएंगे उसको बाद यूज कर पाएंगे आसी यूज निकर पाएंगे हैना बटा चल गए एक बात सब्याएं क्या मतानेवाल दा तो तुम बातों में लगा लेतेंने मेरे टपी बुझे तो क्या कराने हालता ठीक है क्या बताने हालता कुछ याद तो दिलाओ उस तो याद दिलागे आपरो मुझे याद आगे है मेरेको ठीक है ना लेगो मैं कराणा था अफ्थरस्थ इन लिक्विड ओफ वरियेबल डेंसेटी ठीक है एगा इधा इधा बहुत ही आसान है तुम लोग आराम से बना लोगे आराम से बना लोगे मुझे लगता किसी बच्चे को दिक्कत आएगे मैंने गला है यह मेरेक अब्जेक्ट है इसकी हाइट यहां से हच बाए 2 है है ना यहां पर ठीक है बटा है और यह वाली हाइट कितनी है यह वाली हाइट है ठीक है तो अब मैंने बोला अब मैंने बोला कि भाई मुद्दा यह है कि यह वाला लोगे है यहां पर जो लिक्विड है इसकी इसकी देंसिटिए आपको किती दे रखी है इसकी देंसिटिए आपको दे रखी कितनी two-row teoda two-row, है ला तो आपको लगाना है net upthrust कितना लग रहा होगा इस पे, simple ऊपर कि तरफ से pressure p1, नीचे कि तरफ से pressure p2, है ला तो मुझे बता है जो अप्थरस्ट होता हो किसके बराबर होता है P2 into A minus P1 into A सिम्पल सी बात है जहीं बढ़ाता हमने तो area common ने लिया P2 minus P1 अब P2 minus P1 निकाल ला है यानिकि इन लोगे बीचे pressure difference निकाल ला है प्लस में 2 rho into H into G अब इस point पर कितना pressure मिल गया P2 मिल गया तो यह pressure किसके बराबर होता है P2 है ना तो यह कितना आ गया इसको solve करेंगे हम लोग तो यह कितना जाएगा 5 by 2 rho Hg is equal to P2 minus P1 है ना तो P2 minus P1 की जगा लगा दो है आपर आगे आपका अप्थरस्ट आपका आगया कितना 5 by 2 rho Hg into P1 यह आपका अप्थरस्ट आगया खातो वेरियेफल लिकपोर्स पर भी आप लोग अप्थरस्ट लगा सकते हैं कोई भी दिक्कत परिशानी वाली बात नहीं है है ना तो यह Archimedes Principle का एक तरीके से ना एक पॉइंट है है ना एक जगा है एक स्लॉट है Archimedes Principle का ठीक है जो इना आपको आजसी क्लास में करागा ठीक है तो आजसी क्लास इतनी रखेंगे नेक्स्ट क्लास में हम लोग देखेंगे जिसा by and force लगतो रहा है लेकिन body के किस point बाइन पॉर्स लगीगा है ना बाइन सी लगेगे कहां पर ठीक है यह चीज देखेंगे और नेक्स्ट क्लास में Archimedes को खतम कर देंगे फिर अपना surface tension और अपनी questions पगेरा शुरू कर लेंगे ठीक है तो आज की क्लास में इतनी मिलते हैं आप लोग उसे next class में अगर आपको